किसान भाईयों आज की वीडियो के माद दिन तो आपको बतलाने वाले हैं अगयती गिलकी की उननस सपल खेती के बारे में गिलकी को हमारे देश के अंदर अलग-अलग राज्यों के अंदर अलग-अलग नाम से आनाता है कुछ जगा पर इसको नैनुवा भी कहा जाता है बोले या पर लगा कणिजिए उसको तो फोषव यहां को ब्लग सब्सक्राइब मैं अपको आझायों के स किस प्रिकार से आप पनी फचरेती कर सकते हैं और जैसे की जानते हैं अगयती-खेती-ख्याती सर्दी की मौसम में आपकी इस प्रिकार से ग्रो कर सकते हैं तो नमस्कार में राजक्मार सेनी स्वागत करता हूं अपने वीडियो चैनल डी आर एक लिए कर देना चैनल पर कर देना ताकि इस तरीके की और वीडियो भी आपके पास पहुंच सके तो सबसे पहले देखिए अब बात यह आती है किसान भाहियों के मन में एक स्वाल लेता जाता है कि भाहिया पंद्रह दिसंबर के बाद बहुत ज्यादा सर्दी पड़ती है तो इसनी हमें यहां पर फचलों में घ्रोई बहुत कम हो ताकिस प्रिकार से हमें इसको घ्रो कर सकते हैं तो चलिए सबसे पर पहले देखिए। आप जहान पर घिल्गी को था छा जरूता स्भाइल से यहां युद्री को पर दिज गराना ये मिटी को ब्रुपर भुरुपर्स करने को बहुँ इसको बाइप कर देना चाहिए। एंदर हो दोगे हैं जैसे कि आपको जमेने के अंदर प्रॉबर थे ना को पानी भर देना पानी के पाद जहां पर आप मिला यहां का तो उसके बाद माण आपको यहां पर बीच की रॉपाय करने हैं, तो यह जब आप तो अंगरों बहुत ही बढ़ी होगा क्यूंकि जमीन के अंदर देशी खा दोगा प्रवर मातरा में देशी खा जमीन को मुलायम रखता और बीच का अंगरों बहुत आसानी सब्सक्तार हो जागा और अगर आप इस तरीक से बीच की बॉहाई करेंगे तो आपकी बीच के आप ना दो देशी खाद मिलाते हैं ना उसको त्यार करते हैं तो बहुत ज़या अनके बीच के अंदर जंता ही नहीं है वो परसान हो जाथे तो सबसे पहला आपको यही चीज करनी है धिहान देना जहां पर आप गिलिका बीच बोना चाहते हैं बहां पर अपर खुर्पे क आप जमिन को भर करने के बाद गारंदे बाद पर जमीं होगा जाए जब खुशक को जाएं तो उसके पर दूबारा को मुलाय मोलाइम बूर्बरी करके थे फिर आपको बहां परियाप्न नमी रखनी पड़ेगी परियाप्न नमी दसना यह नहें कि आपको ब्हर बहुत पर पानी लगा रहा है कि आंदर बरब बहुत ज्यादा मात्रम अडेक करता है तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है आपको ज्यादा नमी नहीं रखनी है लेकिन ऐसा भी आपको नहीं करना है कि आपकी जमिन फूस्त हो जाए प्रॉपर नमी होने चाहिए ताकि हमारी खेत की नाम में मार्केटि में आता देखिए बहुत वैसे तो हलका-फलका फंगी साड होता वो लेकिन उसका काम जो होता है बेसिकली मैं आपको बता दूँ उसको काम होता एक मातर यहां पर सर्दी से बचाने का होता है यानि अगर आप किसी फसल में उसका इस्तमाल करते हैं तो में तो उसका इस्तमाल करना आपको 6-7 दिन गरना है तो दिखें उससे होगा गया वहां आपकी फसल को सर्दी से बचाएक और आपको मतर एक महिना केबल जनवरी- जनवरी- चनवरी महिने आपको फसल को बचाले ना हो इस समय अगर आपने बचालिया जिस तरीकेते मैंने इस तरीके से खेती करी गिरो कर लिया तो फरबरी के महां में भाईया आपको गिलिकी का रेट मिलेगा ना बहुत ही बढ़िया आपको रेट मिलेगा और गिलिकी इस पर आपको पता होगा क्यों कि यह जाद लागत देने का अपको बहुत ही बड़ी असे प्रॉफिट भी हमें देखने को मिल जाता है जिसको आप इजली खतम कर सकते हैं तो अगर आप अगयती खेटी करना चाते हैं तो यह बहुत सची समय चला आप पंदल समर आने वाला है फटड़ाफट खेटी कर दीजिए जिस तरीके से मैंने बताया उस तरीके से आपको बवाई करनी है तो आपकी बवाई जो होगी व होगा और जिस तरीके मैंने आपको दवाईयों को प्रियोग करते हैं तो आपकी गिल्की की फसल में कोई भी नुक्सान यहापन नहीं होगा आप सर्दी के मौसमें बहुत बड़े अस्तों को गिरो कर सकते हैं अच्छी काज इनकम्यों से पराप्त कर सकते हैं धन्यवाद